सबसे सब्सक्राइब बिलान 18 रुपे का हमें दो दिन की वैलिडिटी के साथ मिलता है जिसमें आपको 100 SMS मिलते हैं आप दो दिन के अंदर इसे यूज कर सकते हैं दोस्तों सभी कमपनियों में SMS पैक के अंदर बहुत बड़ा बदलाव कर दिया गया है कुछ कमपनियों में SMS प आपको एक लिंगा जिसका नाम है ग्रो एप जैसे ही आपको आप डाउनलोड करेंगे इसमें रिजिस्ट्रेशन कर लेंगे आपके अकाउंट में सब्सक्राइब कर सकते हैं इसका लिए चलिए वीडियो शुरू करते हैं सबसे सस्ते प्लान से तो मैं आपकी जानकारी के बताना चाहूंगा सबसे सस्ता SMS प्लान आपको BSNL के अंदर देखने को मिलेगा तो मैंने यहां पर BSNL का चार्ट ओपन करका है यहां पर आप उपर सबसे उपर देख सकते हैं कि BSNL के अंदर सबसे सस्ता प्लान 18 रुपे का हमें दो दिन की वैलिडिटी के साथ मिलता है जिसमें आपको 100 SMS मिलते हैं आप दो दिन के अंदर इसे यूज कर सकते हैं नहीं तो यह एकस्पायर हो जाएगा आपके प्लान की वैलिडिटी के साथ इसके अंदर दूसरा प्लान जो आता है वो आता है 29 रुपे का इसमें आपको 5 दिन की वैलिडिटी मिलती है और आपको 300 SMS दिये जाते हैं तो ये 5 दिन के अंदर ही आपको यूज करने हैं नहीं तो ये automatic x bar हो जाएंगे तीसरा प्लान 97 रुपे कर आता है जिसमें आपको 100 SMS डेली देखने को मिलते हैं इसकी वैलिडिटी 18 दिन की आपको देखने को मिलेगी 18 दिन के अंदर ही आपको इसे यूज करना होगा 37 इसमें unlimited call और 2GB रोज आपको देखने को मिलता है तो ये सबसे सबस्ता प्लान BSNL के अंदर देखने को मिलेगा यहाँ पर एक बात ध्यान रहे कि आप ये SMS पोर्ट के लिए यूज नहीं कर सकते हैं अगर आप लोकल SMS को सिर्फ आप लोकल पर्पस के लिए ही यूज कर सकते हैं दूसरी company सबसे सस्ते SMS पैक के लिए आपको जियो देखने को मिलेगी तो जियो फून अगर आपके पास है तो आपको सबसे सस्ता SMS प्लान इसके अंदर देखने को मिलेगा जिसमें आपको 100-300 SMS देखने को मिलेंगे इसके अलावा जो भी unlimited recharge आप इसमें करते हैं जैसे 149 रुपे हुआ 1999 रुपे हुआ या 249 रुपे की recharge का amount का हुआ तो उसमें आपको 100 SMS देली देखने को मिलते हैं तीसरी कमपनी है एटल, एटल के अंदर सबसे सस्ता SMS पैक 46 रुपे का आता था लेकिन वो अब expire हो चुका है अगर आपको अब SL, एटल के अंदर SMS पैक चाहिए तो आपको smart एटल recharge करना होगा जिसमें आपको सबसे छोटे amount का recharge 129 रुपे का है जिससे आपको 100 SMS देखने को मिलेंगे तो यहाँ पर आप plan की detail भी देख सकते हैं आप यहाँ पर click करके इसकी plan की detail भी देख सकते हैं आपको इसमें 300 SMS देखने को मिलेंगे अगर आप इसमें 148 रुपे का 199 का या 248 रुपे का recharge करते हैं तो इसमें आपको 100 SMS डेली देखने को मिलेंगे इसके अंदर 119 रुपे वाली recharge के अंदर यह बात है कि आप इससे UPC code भी generate कर सकते हैं जिससे आप अपना नंबर port करा सकते हैं इसी तरीके से वी आई की बात आती है तो वी आई के अंदर भी मैं आपको बता दूँ के 129 रुपे का recharge ही SMS पैक के अंदर आप देखने को मिला है जितने भी 18 रुपे वाले 32 रुपे वाले और जितने भी सस्ते SMS पैक थे वी आई के अंदर भी हटा लिए गए हैं तो अगर आपको वी आई के अंदर भी SMS पैक चाहिए तो आपको सबसे सस्ती छूटी अमाउंट 139 रुपे की देखने को मिलेगी जिसमें आपको 300 SMS देखने को मिलेंगे 28 दिन की वैलिडिटी के साथ और unlimited call के साथ अगर आपको डेली लिमिट के साथ SMS चाहिए तो आपको 149 रुपे का रिचार्ज कराना होगा या आपको 199 249 रुपे का रिचार्ज कराना होगा जिसमें आपको 100 SMS डेली देखने को मिलेंगे साथी साथ आप उससे UPC कोड भी जनरेट कर पाएंगे तो ये सभी कंपनियों के SMS बैक के बारे में मैंने आपको बता दिया जैसे ही कोई नया अपडेट या नया SMS बैक आएगा मैं आपको YouTube के चैनल के जरीए या अपने मेरे टेलिगराम चैनल के जरीए Xmart इंसी मेरे टेलिगराम चैनल का नाम है वहाँ पर मैं आपको अपडेट कर दूँगा तो इसके लिए आप